UPSSSC के माध्यम से पीटी 2024 का NOTIFICATION अब की बार थोड़ा विलंब से जारी किया जाएगा। विलंब से जारी करने का कारण क्या है, इस पर बात करेंगे। परीक्षा किस महीने हो सकता है और पिछली परीक्षा से कितना विलंब हो सकता है, इस पर बात करेंगे। पेट 2024 से कौन-कौन सी भर्तियां आ सकती हैं, इस पर बात करेंगे। और पेट को कैंसिल करने पर आपको कितने फायदे होंगे, इस पर बात करेंगे। तो वीडियो को लाइक शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के साथ, क्योंकि जो भी इस चैनल के माध्यम से आपको बताया जाएगा वो पूर्णतः सही और सटीक होगा। सबसे पहले मैं बात करूंगा पेट का NOTIFICATION अब की बार विलंब से क्यों आएगा। चुनाव की व्यस्तता, काफ़ी भर्तियां पेंडिंग, इसलिए अब की बार देखिएगा पेट का NOTIFICATION पिछले की तुलना में 10 से 15 दिन डिले से आएगा और इसकी परीक्षा भी 10 से 15 दिन डिले से होगी। पिछले से आप तुलना करिएगा, जितना मैं समय बता रहा हूं इतना ही पीरियड गैप होगा और इसी पीरियड गैप के कारण अभ्यर्थियों के मन में संशय है कि आखिरकार नई भर्तियों का क्या होगा, परिणाम का क्या होगा। तो परिणाम भी 15-20 दिन डिले से आएगा और पिछली की तुलना में अब की बार आवेदनों की संख्या आपको ज़्यादा दिखेगी। अगर पेट को कैंसिल कर दिया जाए, अब अगर पेट को कैंसिल कर दिया जाए और पेट परीक्षा आयोजित ना हो और सीधे भर्तियों का विज्ञापन जारी किया जाए तो अभ्यर्थियों को क्या फायदा होगा। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर सीधे भर्ती का विज्ञापन जारी किया जाए, पेट परीक्षा का आयोजन ना किया जाए, तो वह अभ्यर्थी जो 2 नंबर, 4 नंबर, 6 नंबर से कभी रुक जाता है, उसका सिलेक्शन नहीं हो पाता है, वह अपनी कमियों को देख पाएगा और आने वाली भर्तियों के लिए अप्लाई करके उसमें सिलेक्शन ले सकता है। लेकिन अगर पेट का आयोजन होता है, अगर पेट में आपके एक बार किसी भी कारण से नंबर कम आ गए तो आने वाली समस्त भर्तियों से आप वंचित हो जाएंगे। उन भर्तियों से वंचित होंगे जिसमें पदों की संख्या कम होगी। बहुत ज़्यादा होने पर कुछ चांस रहेंगे, कम होने पर चांस नहीं रहेंगे। तो आप केवल UPSSSC की वेबसाइट देखेंगे, सोचेंगे काश पेट में मेरे इतने नंबर होते तो आज मैं भी इस भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन करता और मुख्य परीक्षा में बैठकर सरकारी नौकरी पा जाता। लेकिन अगर पेट का आयोजन ना किया जाए तो आपको इस बात की चिंता नहीं होगी। आपको इस बात की चिंता होगी अगर लेखपाल में मेरे 2 नंबर से नहीं हुए तो आने वाली वीडियो भर्ती में हम 2 नंबर को कवर करेंगे और अपना सिलेक्शन लेंगे। आप अपने कमी को देखेंगे, उसके बाद बेहतर तैयारी करेंगे। लेकिन पेट आयोजन से एक बार कम नंबर से आने वाली समस्त भर्तियों में अप्लाई करने का मौका नहीं मिलता, मुख्य परीक्षा में बैठने का मौका नहीं मिलता है। इससे आप टूट जाते हैं और तैयारी करने की इच्छा खत्म हो जाती है।
तो आप सोच सकते हैं मेरी बातों में कितना दम है। तो लाइक शेयर ज़रूर करिए। एक बड़ी अपडेट और देना चाहता हूं, अगर प्रयास किया गया तो तीन भर्तियां आपको देखने को मिलेंगी, बड़ी भर्तियां फिर 2023 से, नहीं तो तीनों भर्ती 2024 से चली जाएगी। पहली भर्ती बीडीओ की, दूसरी भर्ती लोअर पीसीएस की और तीसरी भर्ती जूनियर असिस्टेंट की। ये तीनों भर्तियां आपको पेट 2024 से देखने को मिलेंगी। अरे यार, काफ़ी अधियाचन UPSSSC को प्राप्त है। बीडीओ का जाके पता करिए, लोअर का पता करिए, सब अधियाचन प्राप्त है। अगर चुनाव के बाद रेगुलर बेस में आप प्रयास करते रहे, आयोग से मांग करते रहे, संख्या बल दिखाते रहे, तो विज्ञापन आपको पेट 2023 से लोअर बीडीओ इत्यादि का देखने को मिलेगा। अगर आप प्रयास नहीं किए तो वैकेंसी पेट 2024 से चली जाएगी। तो क्या आप चाहते हैं कि वैकेंसी पेट 2023 से आए? क्या आप चाहते हैं वैकेंसी 2024 से आए? तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए, आप लोअर पीसीएस की वैकेंसी और बीडीओ की वैकेंसी पर 2024 से देखना चाहते हैं या 23 से देखना चाहते हैं? कमेंट बॉक्स में बताने के बाद इस वीडियो को शेयर कर लाइक करें और वीडियो आपको कितना अच्छा लगता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।